दोस्तो अगर आप भी भारत और बांगलादेश के बीच सूपर एट का रोमांचक मैच देखने के लिए उस साही तो तो वीडियो को जरू लाइक किजिएगा दोस्तो बांगलादेश की टीम को खदेडने के लिए यहां वीवियन रिचर्ड से इस्टेडियम पर भारतिय कप्तान रोहित शर्वा ने जीत लिया है टॉस हो चुका है मुकाबला शुरू आकिर टीम में पांच बड़े बदलाव करके उतर चुका है भारत हो चुका है मुक कप का 47 मैच जीतेगी अपनी कीमती राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा तो चलिए अब आपका ज़दा समयना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसा कि आप सभी तो जानते हैं कि टी टुवन्टी विश्व कप अब अपने अंतिम चरण पर आ चुका ह जहां 47 मुकाबला भारत और बांगलादेश की टीम के बीच आज यानी की 22 तारीक को खेला जा रहा है वहीं दोस्तो सर वीवियन रिचर्ट से स्टेडियम पर शुरू है इस मुकाबले का इंतिचार बेसबरी से पूरा देश कर रहा था क्यूंकि दोस्तो बांगलादेश की टीम को इस सरजमी पर हराने के लिए वहीं हम आपको बता दें कि भारत और बांगलादेश के बीच यह मुकाबला टीम इंडिया के लिए सबसे यादगर साबित होगा क्यूंकि अगर भारत के टीम यह मुकाबला जीत गई तो वो सेमी फाइनल में प्रवेश कर जाएगी ज अब दोस्तों यहां आपको हम बताते हुए चलें कि जहां एक तरफ भारत की तरफ से कप्तानी कर रहे हैं रोहित शर्मा तो दूसरी तरफ बांगलादेश की तरफ से नजमूल होशन शांटू अपनी टीम को किसी भी हाल में जिताना चाहेंगे वहीं अगर बात की जाए मै अब दिखाया जा रहा है और अगर आपको मैच की ऑनलाइन स्ट्रीमिंग देखनी है तो वो होट इस्टार एप पर दिखाई जा रही है जा आप सभी से रुमान चक मैच का आनद उठा सकते हुए वहीं बात करें अगर मैच के बारे में तो दोस्तों यहां पर भारतिय कप अनदेश की टीम बल्लेबाजी के लिए जादा कुछ जानी जाती है नहीं और वैसे भी टी-20 वर्डक अप में उनका प्रदर्शन इतना भी जादा कुछ खास अच्छा रहा नहीं है तो भारत की टीम इस मैच को आसानी से जीत जाएगी वहीं अगर बात की जाए प्लिंग पंत को मौका दिया गया है चौते नमर पर हार्दिक पांडिया खेल रहे हैं फिर सूरा कुमार यादव रविंदर जडेजा और अक्षर पटेल को शामिल किया गया है तो दोस्तों ये तो होगे टॉप अटर के खिलाडियों और वहीं बात करें निचले करम के खिलाडियों जी आँ दोस्तों यहां बांगलादेश की टीम की तरफ से तंजीद हसन और लिटन दास पारी की शुरुआत कर रहे हैं तो वही नजमुल हुसेन शांटू, राशिद हुसेन, तोईद हरीदोय, शाकीबल हसन, महमद उल्ला, मेदी हसन, तसकीन एहमद, तंजीम हसन, साकीब और मुस्तफिजूर रहमान खेलतों में नजा राएंगे, तो दोस्तों यही होगी बांगलादेश की प्लेंग 11 टीम, और अब आप सभी क्या मानते की भारत और बांगलादेश में से कौनसी टीम मुकाबला जीतने में कामियाब रहेगी अपनी राए, हमें कमेंट करके जर बताईएगा, उमीद आपको दिखाई हुई जानकारी पसंद आयोगी वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, तब तक के लिए जै हिंद, जै भारत